सॉल्व करो। देखो हमारे पास दो वेव है, एक वेव का अपना मैथमेटिकल इक्वेशन है, दूसरे वेव का भी इक्वेशन दिया हुआ है, लेकिन दिक्कत क्या है कि पहला वाला साइन के फॉर्म में है, दूसरा वाला कॉस के फॉर्म में है। तो phase डिफरेंस, phase डिफरेंस ऐसे डायरेक्ट तो निकालते नहीं है। phase डिफरेंस कैसे निकालते हैं, उन दोनों को या तो साइन में कर लें या तो कॉस में कर लें, बराबर है ना। तो phase डिफरेंस पहले वाले का y is equal to A sine omega t plus k x point zero five seven पहला इक्वेशन है। दूसरा कॉस के फॉर्म में y two is equal to A cos omega t plus k x. अब थोड़ा सा मैथमेटिक्स यूज करेंगे, इस कॉस को मैं साइन में कन्वर्ट कर लूंगा तभी जाके मैं phase निकाल पाऊंगा, या इस कॉस इस साइन को मैं कॉस में कन्वर्ट कर लूं। तो अब सबको पता होगा कि sine sine pi by two plus theta क्या होता है, sine pi by two plus theta. तो sine pi by two plus theta is equal to होता है कॉस थीटा, क्योंकि सेकंड कोऑर्डिनेट में चले जाएंगे और सेकंड में साइन पॉजिटिव होता है। तो इस इक्वेशन को मैं लिख सकता हूं कि A sine omega t plus k x plus pi by two, this is equation number first, this is equation number second. Phase क्या होता है, साइन या कॉस का जो एंगल है मैथमेटिकली वही phase होता है, this is the phase, बराबर है। चलो अब अगर इन दोनों में मैं डिफरेंस लूं तो मुझे phase डिफरेंस बड़े आराम से पता चल जाएगा। तो इसको मैं असाइन कर देता हूं phase फाइव टू और इसको मैं असाइन कर देता हूं phase फाइव वन। तो delta phi phase difference phi two is equal to phi two minus phi one. तो फाइव कितना है बोलो, omega t plus k x plus pi by two minus, यहां से आ जाओ ओमेगा टी, ये घटा दो, माइनस के एक्स और minus zero point five seven. तो ये कौन कौन कट गया भाई, ओमेगा टी ने ओमेगा टी को, के एक्स ने के एक्स को, पाई बाई टू और minus zero point five seven, pi by two zero point one point five seven होता है और माइनस पॉइंट फाइव सेवन, तो वन पॉइंट फाइव सेवन में माइनस पॉइंट फाइव माइनस करोगे तो वन बचेगा, वन पॉइंट, और ये रेडियन होती है इसकी यूनिट, तो that is the phi phase difference delta phi, मतलब वन रेडियन सही है, मतलब फर्स्ट ऑप्शन सही है, बराबर है। चलो।